Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो हमारा SSC MTS exam का एक पार्ट चल रहा है, पार्ट फोर, आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे, जिसमें हम most repeated most expected questions को कवर करेंगे जो आपका अप्रैल में एग्जाम होने वाला है MTS का, उसके लिए। अगर आप सीएचएसएल के एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये वीडियो आपकी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी।
एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन
होगा, जिस टाइप के क्वेश्चन, जिस पैटर्न पे आपके SSC MTS के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसी टाइप के क्वेश्चंस आज आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराए गए हैं। जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस रहेंगे उन पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है, who is known as the inventor of battery. तो बैटरी के आविष्कारक के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वोल्ट। वोल्ट जो थे इनको बैटरी के इन्वेंटर के नाम पे जाना जाता है, रूप में जाना जाता है। अगर आपसे बाकी और
रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा जाए।
तो यहाँ पे कुछ इन्वेंशन और डिस्कवरीज को कवर करते हैं। बाकी जो टॉपिक रहेगा इसकी एक सेपरेट वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो मिलेगी चैनल पे, आपको जिस भी टॉपिक की देखनी हो हमारी एक प्लेलिस्ट रहेगी ऑल स्टैटिक जी के टॉपिक के नाम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट में आपको हर एक टॉपिक की सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कराई गई है। अगर आपसे एटम बॉम्ब का डिस्कवरर पूछा जाए, इन्वेंशन किसके द्वारा करी गई, तो रॉबर्ट ओपेनमन के द्वारा करी गई थी 1945 में। बाईफोकल लेंस की डिस्कवरी करी गई थी, इन्वेंशन करी गई बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा 1779 में। ब्लड ग्रुप को डिस्कवर किया था कार्ल लैंडस्टेनर ने 1900s में। फिर आपका circulation of blood most important exam में काफी बार पूछा जाता है आपका, इसकी डिस्कवरी विलियम हार्वे के द्वारा करी गई थी 1628 में। जो डायनामाइट होता है इसकी डिस्कवरी अल्फ्रेड नोबल ने करी थी, जिनके नाम पे नोबल प्राइज जो है वो रखा गया है। स्वीडन के रहेंगे, स्वीडन ही प्रेजेंट करता है नोबल प्राइज को। 1867 में इन्होंने डायनामाइट की खोज करी थी। फिर आपका हाइड्रोजन रहेगा, हाइड्रोजन की जो डिस्कवरी करी गई वो हेनरी कैवेंडिश ने करी थी 1766 में। इंसुलिन की डिस्कवरी करी गई थी फ्रेडरिक बेंटिंग के द्वारा 1921 में। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो चुका है आपका। लाइट बल्ब को इन्वेंट किया था थॉमस एडिसन ने 1854 में। ऑक्सीजन की डिस्कवरी करी गई थी जोसेफ प्रिस्ले के द्वारा 1774 में। पोलियो वैक्सीन को इन्वेंट करा था जॉनस एडवर्ड साल्क के द्वारा। ये क्वेश्चन भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। पेनिसिलिन भी बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है आपका, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा इसकी इन्वेंशन करी गई 1928 में। फिर आपका थर्मामीटर आता है, थर्मामीटर के जो इन्वेंटर रहेंगे वो गैलीलियो रहेंगे 1593 में इनके द्वारा जो थर्मामीटर है उसको डिस्कवर किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
हर एक क्वेश्चन को इसी तरीके से फुल डिटेल में हम कवर करते हुए चलेंगे। Which instrument is used to measure sound under water? तो पानी के नीचे ध्वनि मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इसमें हमारा जो करेक्ट आंसर है वो जाएगा हाइड्रोफोन। हाइड्रोफोन एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है या फिर एक ऐसी डिवाइस होती है जिसकी मदद से हम पानी के अंदर जो साउंड है उसको मेजर कर सकते हैं। इसी तरीके से मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स की यहाँ पे बात करेंगे। ये जो टॉपिक रहेगा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट का, इसका भी सेपरेट एक आपको वीडियो मिल जाएगी। आप नीचे देख सकते हैं टॉपिक रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारा दूसरा चैनल HVS Studies 2.0 भी रहेगा, उसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में ही मिलेगा। तो सिज्मोमीटर जो होता है किस लिए यूज किया जाता है? तो अर्थक्वेक शॉक्स को नापने के लिए सिज्मोमीटर का यूज होता है। लैक्टोमीटर होता है प्योरिटी ऑफ मिल्क को नापने के लिए। एक्टिनोमीटर होता है इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को नापने के लिए। पायरोमीटर जब हाई टेम्परेचर होता है उसको नापने के लिए। नॉर्मल टेम्परेचर को नापने के लिए थर्मामीटर होता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि वेरी लो टेम्परेचर को नापने के लिए कौन सा होता है, तो उसके लिए क्रायोमीटर होता है। तीनों इंपॉर्टेंट रहते हैं, एग्जाम्स में आपके पूछे जाते हैं। एमीटर की मदद से हम इलेक्ट्रिक करंट को नापते हैं। एनीमोमीटर रहेगा आपका विंड स्पीड के लिए। टैकोमीटर के द्वारा स्पीड ऑफ रोटेशन नापी जाती है। हाइड्रोमीटर के द्वारा डेंसिटी ऑफ लिक्विड नापी जाती है। बैरोमीटर के थ्रू हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापते हैं। कैलोरीमीटर के थ्रू क्वांटिटी ऑफ हीट को, ऑल्टीमीटर के थ्रू एल्टीट्यूड्स को नापा जाता है। और फैथोमीटर एक ऐसी डिवाइस रहेगी जिसकी मदद से हम जो डेप्थ है ओशन की उसको नाप सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस आपके काफी ज्यादा देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि स्टैटिक जीके की एक टॉपिक वाइज ई बुक रहेगी जो कि हमारी टीम के द्वारा लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सेवेंटी नाइन रुपीज में प्रोवाइड कराई जा रही है। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि इसमें आपको 19 प्लस ऐसे टॉपिक्स मिलेंगे जो कि कुछ स्टैटिक जीके के टॉपिक्स हैं, कुछ करंट अफेयर के टॉपिक्स हैं। ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिनसे आपके एग्जाम्स में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मोस्ट रिपीटेड जो टॉपिक्स रहेंगे 19 टॉपिक्स, उनको आज इस ई बुक में प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो ये एक गेम चेंजर ई बुक रहेगी आपके एग्जाम्स के लिए। चाहे आप किसी भी वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये ई बुक आपको जरूर मदद करेगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये ई बुक आपको अवेलेबल कराई गई है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर आपको फाइल डाउनलोड करने में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पे हमको डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है what is the study of fungi called. Fungi जो होता है, कवक जो होता है, उसके अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर माइकोलॉजी हो जाएगा। माइकोलॉजी बोलते हैं हम फंगाई की स्टडी को। इसी तरीके से एक ही टॉपिक हो जाता है आपका स्टडी ऑफ। नीचे देख सकते हैं ऑल स्टैटिक जी के टॉपिक की प्लेलिस्ट है, 200 प्लस टॉपिक्स कवर कराए गए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है प्लेलिस्ट का।
तो यहाँ पे स्टडी ऑफ की बात करेंगे तो स्टडी ऑफ एल्गाई को क्या बोला जाता है? एल्गाई के अध्ययन को फाइकोलॉजी। एटमॉस्फेयर की स्टडी को बोला जाता है एरोलॉजी। हार्ट की स्टडी को बोला जाता है कार्डियोलॉजी और हार्ट के डॉक्टर को क्या बोलते हैं हम? कार्डियोलॉजिस्ट। मोशन की स्टडी को काइनेमेटिक्स बोला जाता है। इंसेक्ट्स की स्टडी को एंटोमोलॉजी, प्लांट्स की स्टडी को बोटेनी, एनिमल की स्टडी को जूलॉजी, रॉक्स की स्टडी को पेट्रोलॉजी, ब्लड जो होता है हमारा जो खून होता है उसकी स्टडी को हिमेटोलॉजी, फूड की स्टडी को ब्रोमेटोलॉजी, बर्ड्स की स्टडी को ऑर्निथोलॉजी, जो सेल्स होते हैं उनकी स्टडी को हम साइटोलॉजी बोलते हैं और जो टिश्यूज होते हैं उनकी स्टडी को हम हिस्टोलॉजी बोलते हैं। ये सभी क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम्स में पहले भी पूछे जा चुके हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, which country is the host nation for the G twenty summit 2023? तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का मेजबान राष्ट्र कौन सा देश है? तो इसमें हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो इंडिया हो जाएगा। इंडिया जो है वो होस्ट कर रहा है आपका 2023 में जी ट्वेंटी समिट को। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा है, जब ये आपकी अनाउंसमेंट हुई थी 2022 के एंड में, उस टाइम पे जो एग्जाम्स थे उनमें काफी बार ये क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ था। यहाँ पे जी ट्वेंटी समिट्स की बात करेंगे तो पहली जो जी ट्वेंटी समिट हुई थी आपकी 2008 में हुई थी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। जो फिफ्टींथ हुई है 2020 में वो सऊदी अरेबिया में हुई, सिक्सटींथ हुई है आपकी इटली के अंदर, सेवनटीन्थ इंपॉर्टेंट रहेगी 2022 में आपकी इंडोनेशिया के अंदर ऑर्गेनाइज हुई, एटीन्थ जो अभी प्रेजेंट टाइम में चल रही है 2023 की, ये इंडिया में ऑर्गेनाइज हो रही है। और जो अगले साल हमारी नाइनटीन्थ होगी जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस में, ये आपकी ब्राजील के अंदर ऑर्गेनाइज की जाएगी। तो ये तीन आपको जरूर याद रखने हैं और साथ में आपको फर्स्ट वाला भी जरूर याद रखना है। एग्जाम में आपसे हो सकता है जी ट्वेंटी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए। फिर यहाँ पे अब आप, अब आपसे एक क्वेश्चन एम्पायर के फाउंडर से रिलेटेड पूछा जा रहा है, which of the following empires was founded by Harihar and Bukka in 1336। तो 1336 में हरिहर और बुक्का ने निम्नलिखित में से किस साम्राज्य की स्थापना की थी? तो इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विजयनगर एम्पायर। एक साउथ का एम्पायर रहेगा आपका विजयनगर एम्पायर। इसकी स्थापना करी गई थी हरिहर और बुक्का के द्वारा 1336 में। अब यहाँ पे जो फाउंडर्स हैं उनकी यहाँ पे बात करेंगे तो जैनिज्म को फाउंड किया गया ऋषभ देव के द्वारा, क्रिश्चियनिटी को जीसस क्राइस्ट ने फाउंड किया था, बुद्धिज्म को गौतम बुद्ध ने, मौर्यन एम्पायर को चंद्रगुप्त मौर्य ने, शुंग एम्पायर को पुष्यमित्र शुंग ने, गुप्ता एम्पायर को श्रीगुप्त ने, पल्लवा एम्पायर को सिम्हा विष्णु ने, चोला एम्पायर को विजयला ने, पाल एम्पायर को गोपाल ने, नंद एम्पायर को आपका महापद्मानंद के द्वारा फाउंड किया गया था, सातवाहन एम्पायर को सिमुका सतवाहन ने, गुलाम एम्पायर जिसको कि हम ममलुक एम्पायर के नाम से भी जानते हैं, ममलुक डायनेस्टी के नाम से भी जानते हैं, इसको कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा फाउंड किया गया था। एग्जाम्स में बहुत ज्यादा रिपीट होता है। सैयद एम्पायर को सैयद खिज्र खान के द्वारा स्थापित किया गया था। तो ये सभी नेम रहेंगे जो कि आपको ध्यान रखने हैं। बाकी फाउंडर्स की सेपरेट वीडियो भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी।
अगला क्वेश्चन है हमारा, Singhraj Adhana is an Indian para athlete who won the silver medal in Tokyo Olympic 2020-21 in which sports? तो सिंहराज अधाना एक भारतीय पैरा एथलीट हैं जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020-21 में रजत पदक जीत के जीता था। किसके, कौन से स्पोर्ट्स में, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जो स्पोर्ट्स रहेंगे उनसे रिलेटेड पर्संस की इस टॉपिक में बात करी जा रही है इस क्वेश्चन में। तो अगर बात करी जाए सिंहराज अधाना तो इस ये आपके शूटिंग से रिलेटेड हो जाएंगे, पैरा शूटिंग जो होता है उससे रिलेटेड रहेंगे। इन्होंने भारत को सिल्वर मेडल दिलाया आपका टोक्यो ओलंपिक 2020-21 में। अब जो टोक्यो ओलंपिक गेम्स हुए हैं आपके 2020-21 वाले, उसमें जो पैरा ओलंपिक प्लेयर्स हैं हमारे, जिन जिन ने मेडल दिलाया है उनकी यहाँ पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो आपकी एक रहेंगी अवनी लेखारा, ये शूटिंग से रिलेटेड रहेंगी। सुमित अंतिल जेवलिन थ्रो से रिलेटेड है। प्रमोद भगत आपके बैडमिंटन से रिलेटेड है। मनीष नरवाल शूटिंग से रिलेटेड, कृष्णा नागर बैडमिंटन से रिलेटेड, भवीना पटेल आपकी टेबल टेनिस से रिलेटेड रहेंगी, सुहास यथिराज रहेंगे बैडमिंटन से रिलेटेड, प्रवीण कुमार हाई जंप से रिलेटेड रहेंगे, मिरिया आपके मरियप्पा थंगावेलू रहेंगे हाई जंप से रिलेटेड, देवेंद्र झाझरिया रहेंगे आपके जेवलिन थ्रो से, निषाद कुमार हाई जंप से रिलेटेड हैं, सिंहराज अधाना जो हमारा क्वेश्चन था शूटिंग से रिलेटेड है, सुंदर सिंह गुर्जर रहेंगे आपके जेवलिन थ्रो से रिलेटेड। तो ये सभी आपके कुछ पैरा ओलंपिक प्लेयर्स हैं इंडिया के जिन्होंने भारत को मेडल दिलाए हैं 2020-21 पैरा ओलंपिक टोक्यो ओलंपिक में। अगर इसमें बात करी जाए तो आपको ये क्वेश्चन जरूर ध्यान रखने हैं। बाकी जो टोक्यो ओलंपिक पैरा ओलंपिक्स हुए हैं 2020-21 वाले, उनकी सेपरेट वीडियोस भी आपको मिल जाएंगी, क्योंकि अभी भी काफी बार एग्जाम्स में आपको टोक्यो ओलंपिक से क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं, तो आप उसको कवर कर सकते हैं हमारी पुरानी वीडियो में। Who among the following led the revolt of 1857 from Lucknow? तो निम्नलिखित में से किसने लखनऊ से 1857 के विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर बेगम हजरत महल हो जाएंगी। बेगम हजरत महल के द्वारा नेतृत्व किया गया था, इन्होंने लीड करा था रिवॉल्ट ऑफ 1857 को। कहां से? तो लखनऊ, जो कि कैपिटल है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और आनंदीबेन पटेल हो जाएंगी आपकी प्रेजेंट टाइम में गवर्नर उत्तर प्रदेश स्टेट की। तो अगर यहाँ पे बात करी जाए रिवॉल्ट ऑफ 1857 की, तो जनरल बख्त खान और बहादुर शाह सेकंड, इन्होंने रिवॉल्ट जो था दिल्ली से वो लीड करा था। नाना साहिब और तांत्या टोपे के द्वारा कानपुर से किया गया था। बेगम हजरत महल जो हमारा क्वेश्चन है, इन्होंने लखनऊ से लीड किया था। खान बहादुर खान ने किया था बरेली से, कुंवर सिंह और अमर सिंह के द्वारा बिहार से किया गया था। मौलवी अहमदुल्ला के द्वारा फैजाबाद से किया गया। रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी से किया था। मौलवी लियाकत अली ने अहम आपका इलाहाबाद और बनारस से किया था। इलाहाबाद को प्रयागराज के नाम से जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। मंगल पांडे ने आपका बैरकपुर से किया था। अब्दुल अली खान ने मुरादाबाद से किया था। राजा प्रताप सिंह के द्वारा आपका कुल्लू से किया गया। सेवी सिंह और कादम सिंह के द्वारा मथुरा से आपका लीड करा गया था रिवॉल्ट ऑफ 1857 को। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, ब्रह्मपुत्र रिवर ओरिजिनेट्स फ्रॉम, तो यहाँ पे रिवर ओरिजिन से रिलेटेड आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ हुआ था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर आंगसी ग्लेशियर हो जाएगा। आंगसी जो ग्लेशियर है वहां से ओरिजिन हुआ है आपका ब्रह्मपुत्र रिवर का, जो तिब्बतन रीजन रहेगा वहां से ओरिजिनेट होती है आपकी ब्रह्मपुत्र रिवर। अरुणाचल प्रदेश में एंटर होती है ब्रह्मपुत्र रिवर, फिर आपकी आसाम में भी फ्लो करती है और ये आपकी कहाँ पे एंड होती है? तो बे ऑफ बंगाल में आपकी ये एंड हो जाती है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ब्रह्मपुत्र रिवर जो है आंगसी ग्लेशियर से आपकी ओरिजिनेट होती है। कुछ रिवर्स के ओरिजिन की बात करेंगे तो गंगा रिवर जो कि सबसे बड़ी रिवर है इंडिया की, ये गंगोत्री ग्लेशियर उत्तराखंड से ओरिजिनेट होती है और यमुना रिवर एक ट्रिब्यूटरी है गंगा रिवर की, ये यमुनोत्री ग्लेशियर उत्तराखंड से ओरिजिनेट होती है। चंबल रिवर आपकी जनापाव हिल्स जो विंध्या रेंजेस में है वहां से ओरिजिनेट होती है। सन रिवर आपकी अमरकंटक मध्य प्रदेश से, गोदावरी रिवर त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र से, ताप्ती रिवर मुल्ताई जो डिस्ट्रिक्ट है आपकी सतपुरा रेंजेस में वहां से रहेगी। माही रिवर आपकी मिंडा मध्य प्रदेश से, दामोदर रिवर पलामू हिल्स झारखंड से, सतलुज रिवर रहेगी रक्षताल लेक से, नर्मदा रिवर अमरकंटक मध्य प्रदेश से, इंडस रिवर आपकी जो मानसरोवर लेक है जो कि तिब्बतन जो रीजन है वहीं पे आता है, तो इंडस रिवर आपकी मानसरोवर लेक से ओरिजिनेट होती है। पांच रिवर्स का फॉर्म करती है ये, आ, इंडिया में एंटर करती है, तो वो पांच रिवर्स पूछी जाती हैं आपको। अगर आपको ध्यान हो इंडस रिवर की जो पांच मेन ट्रिब्यूटरीज हैं जो इंडिया में एंटर करती हैं, तो उन पांचों रिवर्स का नाम आप कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर टाइप कर दें। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगला क्वेश्चन हमारा, who is known as father of modern Olympic, तो आधुनिक ओलंपिक के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा Pierre de Coubertin. Pierre de Coubertin रहेंगे जिनको कि फादर ऑफ मॉडर्न ओलंपिक के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे बाकी और जो फादर्स रहेंगे डिफरेंट फील्ड्स के, उनको एक बार देख लेते हैं, बाकी सेपरेट वीडियो भी आपको इस चैनल पे मिल जाएगी। फादर ऑफ इंडियन रेलवेज बोला जाता है लॉर्ड डलहौजी को, फादर ऑफ मोबाइल फोन बोला जाता है मार्टिन कूपर को, father of modern Indian arts रहेंगे Raja Ravi Varma, father of India unrest हैं Bal Gangadhar Tilak, father of Indian cinema Dada Saheb Phalke रहेंगे, एस्ट्रोनॉमी के फादर निकोलस कोपेर्निकस को बोला जाता है, फादर ऑफ नंबर्स आपके पाइथागोरस रहेंगे, father of modern computer Alan Turing है, father of Indian constitution doctor B R Ambedkar रहेंगे, father of modern education John Amos Comenius रहेंगे, फादर ऑफ ईमेल है Ray Tomlinson, father of internet Vint Cerf रहेंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फील्ड्स के फादर रहेंगे अलग अलग फील्ड्स के, तो इनका नाम आपको ध्यान रखना है। बाकी ऑल स्टैटिक जी के टॉपिक की जो 200 प्लस टॉपिक जिसमें हमने कवर करे हैं, इसमें आपको प्लेलिस्ट में जो सेपरेट वीडियोस हैं वो मिल जाएंगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप एक बार इस जो हमारी प्लेलिस्ट है इसको आप जरूर विजिट कर लें, आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम्स में।
तो अब यहाँ पे आपके लिए एक टेस्ट का क्वेश्चन रहेगा जिसका जो आंसर है वो आप सभी को कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। तो जो आज का हमारा टेस्ट का क्वेश्चन है ये रहेगा, which of the following empires was founded by Harihar and Bukka in 1336। तो 1336 में हरिहर और बुक्का के ने निम्नलिखित में से किस साम्राज्य की स्थापना की थी? तो कौन सा साम्राज्य रहेगा? चेरा एम्पायर था, विजयनगर एम्पायर था, कुषाण एम्पायर था या फिर मराठा एम्पायर था। इनमें से कौन सा एम्पायर है जिसकी स्थापना हरिहर और बुक्का ने 1336 में करी थी? इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको इसी तरीके से MTS exam के लिए, CHSL exam के लिए, हर एक एग्जाम के लिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज मिल जाएगी हमारे चैनल पे, जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। और जब आपके एग्जाम चल रहे होंगे तो बिल्कुल रियल 100% रियल क्वेश्चंस का जो एनालिसिस होता है वो भी आपको हमारे चैनल पे प्रोवाइड कराया जाता है। साथ ही डेली करंट अफेयर्स आपको हमारे चैनल पे मिलते हैं, आप डेली करंट अफेयर्स को फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको अपने करंट अफेयर्स जो है वो स्ट्रॉन्ग करने हो तो आप हमारे चैनल को जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।